तो दोस्तों जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ हमारे बैतूल जिले में विराजित श्री गणेश जी महाराज के दर्शन कराऊंगा और यहाँ पर कैसी क्या व्यवस्था, कैसे क्या पंडाल का डेकोरेशन किया गया है, यह भी हम इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और इस वीडियो में हम जे एच कॉलेज के गणेश जी, चुलनी ढाना के गणेश जी, लोहिया वार्ड के गणेश जी और सदर के गणेश जी के दर्शन करेंगे। तो शुरुआत करते हैं जे एच कॉलेज के गणेश जी के दर्शन के साथ। नमस्कार, मेरा नाम है चंद्रशेखर, आप देख रहे हैं ट्रैवल वृत्तांत यूट्यूब चैनल। और हमारे ज़िले बैतूल में हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी गणेश उत्सव का बहुत ही अच्छा माहौल आपको देखने के लिए मिलता है। बहुत ही शानदार व्यवस्था है, बहुत ही खूबसूरत डेकोरेशन आपको देखने के लिए मिलता है। चहल पहल का ऐसा अद्भुत वातावरण देखने के लिए हमें गणेश जी के इस उत्सव के दौरान मिलता है। तो आइए हमारे गणेश जी महाराज के दर्शन करेंगे जो कि जे एच कॉलेज में विराजित है। बैतूल ज़िले के दो हज़ार सात से यह गणेश जी विराजित हो रहे हैं, जो कि जयवंती गणेश उत्सव समिति के द्वारा यहाँ पर स्थापित किए जाते हैं। दस दिनों तक चलने वाला यह बड़ा ही प्यारा उत्सव बहुत ही धूमधाम से जे एच कॉलेज के इस परिसर में मनाया जाता है। और यहाँ पर देख सकते हैं भगवान गणेश जी की कितनी विशाल प्रतिमा विराजमान है, जो कि जयवंती ऑक्सर कॉलेज में यहाँ पर विराजित है। तो आइए दर्शन करते हैं जे एच कॉलेज के गणेश जी के। तो दोस्तों जे एच कॉलेज के गणेश जी के दर्शन करने के बाद अब हम पहुंच जाते हैं लोहिया वार्ड में अयोध्या रामलला की थीम पर विराजित श्री गणेश जी महाराज के दर्शन करने के लिए। और आप देख सकते हैं लोहिया वार्ड के जो गणेश मंडल के द्वारा यहाँ पर गणपति महाराज विराजित किए गए हैं, उनका बड़ा ही अद्भुत नज़ारा आप देख सकते हैं। सामने बहुत ही खूबसूरत पंडाल बनाया गया है और इस पंडाल के अंदर जो प्रतिमा विराजित है वह श्री रामलला सरकार के स्वरूप में विराजित है। आप बहुत ही अद्भुत स्वरूप में भगवान गणेश जी के दर्शन कर सकते हैं। जैसे ही अयोध्या में भगवान श्री राम जी विराजित है, कुछ इसी थीम पर आपको यहाँ पर गणेश जी भगवान के दर्शन होते हैं। तो चलिए करते हैं श्री रामलला अवतार के स्वरूप में गणेश जी भगवान के दर्शन। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सेम रामलला की मूर्ति जैसी ayodhya dham में विराजित है, वैसे ही कुछ यहाँ पर भी भगवान गणेश जी का स्वरूप बनाया गया है। देख सकते हैं जो पीछे की आर्च है उसमें दशावतार का वर्णन है, नीचे कमल पर सहस्त्रदल कमल पर गणेश जी भगवान विराजित है और उनके हाथ में धनुष बाण है और बहुत ही सुंदर स्वरूप आपको देखने के लिए मिलता है लोहिया वार्ड के इस गणेश पंडाल में। यहाँ पर आने के बाद हम निकल जाते हैं गंज क्षेत्र में विराजित हनुमान मंदिर के पास में। आप देख सकते हैं N B H S college के पीछे में हनुमान मंदिर के पास में जो ashtavinayak गणेश उत्सव समिति के द्वारा यहाँ पर गणेश जी भगवान विराजित किए गए हैं उनके दर्शन के लिए। और बहुत ही सुंदर स्वरूप में यहाँ पर गरुड़ पर भगवान गणेश जी विराजमान है, जिनका अद्भुत दर्शन आप इस वीडियो के माध्यम से अभी कर रहे हैं। और आगे अब हम करेंगे सदर के माजी मंगल कार्यालय में गणेश जी विराजित है उनके दर्शन, और साथ ही लोहिया वार्ड के गणेश जी महाराज के दर्शन, जो कि बहुत ही खूबसूरत स्वरूप में विराजित किए गए हैं हमारे जिले बैतूल क्षेत्र में। और ऐसे ही वीडियोस के लिए आप मेरे इस यूट्यूब चैनल के साथ बने रहिएगा। आगे भी आपको बैतूल के और भी कई गणेश पंडाल के दर्शन हम करेंगे। अभी आप दर्शन कर रहे हैं हमारे बैतूल जिले के सदर क्षेत्र में माजी मंगल कार्यालय में विराजित भगवान गणेश जी के, जो कि लालबाग के राजा के स्वरूप में यहाँ पर विराजित है। और साथ में आप देख सकते हैं हनुमान जी महाराज, भगवान श्री राम जी और केवट जी महाराज भी यहाँ पर बहुत ही सुंदर स्वरूप आपको यहाँ पर झांकी दिखाई दे रही है, जो कि भगवान श्री गणेश जी के साथ में विराजित किए गए हैं। और इसी के साथ में अगला दर्शन हम करेंगे लोहिया वार्ड में गणेश जी भगवान के, जो कि लोहिया वार्ड क्षेत्र में विराजित किए गए हैं। और भी ऐसे कई सारे गणेश जी पंडाल और गणेश जी के दर्शन हम अपने अगले वीडियो में करेंगे, तो अगला वीडियो ज़रूर देखें। हर हर महादेव।